भूकंप से विस्थापित हुए एक दशमलव पाँच मिलियन लोगों के लिए तुर्की ने घरों का पुनर्निर्माण शुरू कर दिया है। एक सरकारी अधिकारी ने शुक्रवार को कहा कि तुर्की ने इस महीने के विनाशकारी भूकंपों के बाद घरों के पुनर्निर्माण का काम शुरू कर दिया है, क्योंकि तुर्की और Syria में संयुक्त मौत का आंकड़ा पचास हजार से अधिक हो गया है। फरवरी में छह भूकंपों में तुर्की और पड़ोसी Syria में हजारों लोग मारे गए, पाँच लाख बीस हजार अपार्टमेंट वाली एक लाख साठ हजार से अधिक इमारतें ढह गई या गंभीर रूप से क्षतिग्रस्त हो गई। शुक्रवार की रात आपदा और आपातकालीन प्रबंधन प्राधिकरण एएफएडी ने घोषणा की कि तुर्की में भूकंप से मरने वालों की संख्या बढ़कर चवालीस हजार दो सौ अठारह हो गई है। Syria में पाँच हजार नौ सौ चौदह की नवीनतम मौत के साथ दोनों देशों में संयुक्त मौत का आंकड़ा पचास हजार से अधिक हो गया है। कुछ महीनों में होने वाले चुनाव के साथ राष्ट्रपति तैयब एर्दोगन ने एक साल के भीतर घरों के पुनर्निर्माण का वादा किया है। हालांकि विशेषज्ञों का कहना है कि अधिकारियों को गति से अधिक सुरक्षा को प्राथमिकता देनी चाहिए। हाल के भूकंपों में झटके झेलने के लिए डिजाइन की गई कुछ इमारतें ढह गई। नाम न छापने की शर्त पर बात करने वाले अधिकारी के अनुसार कई परियोजनाओं के लिए निविदाएं और अनुबंध जारी किए गए हैं। प्रक्रिया एक ब्रेकनेक गति से आगे बढ़ रही है, सुरक्षा पर कोई समझौता नहीं होगा। अधिकारियों का कहना है कि कई बेघर लोगों को तंबू पहुंचा दिया गया है, लेकिन लोगों ने उन तक पहुंचने में कठिनाई की सूचना दी है। मेरे आठ बच्चे हैं। हम एक तंबू में सो रहे हैं। तंबू में छत पर पानी है और जमीन गीली है। हम और तंबू का अनुरोध करते हैं, लेकिन उन्होंने उन्हें प्रदान करने से इनकार कर दिया। हस्सा में एक हाई स्कूल के बाहर सहायता। इंटररेल तुर्की स्वयंसेवकों का एक समूह स्कूल का उपयोग सहायता वितरण केंद्र के रूप में कर रहा था। एक स्वयंसेवक सुमेय करबोसेक के अनुसार सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा टेंटों की कमी है। एर्दोगन की सरकार को तबाही के प्रति अपनी प्रतिक्रिया और कई तुर्कों के अनुसार निर्माण गुणवत्ता नियंत्रण के गैर प्रवर्तन के वर्षों के लिए व्यापक आलोचना का सामना करना पड़ा है। उनके अनुसार तुर्की सरकार की शुरुआती योजना कम से कम 15 बिलियन डॉलर की लागत से 2 लाख अपार्टमेंट और सत्तर हजार ग्रामीण घर बनाने की है। जेपी मॉर्गन चेस ने अनुमान लगाया कि घरों और बुनियादी ढांचे के पुनर्निर्माण में 25 अरब डॉलर खर्च होंगे। यूएनडीपी के मुताबिक विनाश ने 1.5 मिलियन लोगों को बेघर कर दिया है, जिसमें 5 लाख नए घरों की आवश्यकता है।
इसने कहा कि इसने पिछले सप्ताह संयुक्त राष्ट्र द्वारा अनुरोधित एक बिलियन डॉलर की धनराशि में से एक सौ तेरह दशमलव पाँच मिलियन डॉलर का अनुरोध किया था, यह कहते हुए कि यह धन का उपयोग मलबे के पहाड़ों को साफ करने के लिए करेगा। यूएनडीपी के अनुसार उत्तर पश्चिमी तुर्की में 1999 के भूकंप के बाद 13 मिलियन टन मलबे की तुलना में आपदा ने 116 मिलियन और 210 मिलियन टन मलबे का उत्पादन किया। तुर्की ने नए नियम भी जारी किए, जिससे व्यवसायों और धर्मार्थ संस्थाओं को जरूरतमंद लोगों के लिए शहरीकरण मंत्रालय को दान देने के लिए घरों और कार्यस्थलों का निर्माण करने की अनुमति मिली। बचे हुए कई लोग दक्षिणी तुर्की के भूकंप प्रभावित क्षेत्र से भाग गए हैं या टेंट, कंटेनर घरों और अन्य सरकारी प्रायोजित आश्रयों में शरण ली है। अंटाक्य के छप्पन वर्षीय सईद स्लीमन एर्टोग्लू ने अपनी वाटर पाइप की दुकान से बचे हुए स्टॉक को लोड किया जो क्षतिग्रस्त नहीं हुआ था। कांच का सामान बहुत सुंदर था, सामान्य से अधिक। उन्होंने कहा कि उनके घर और दुकान पहले झटके से बच गए, लेकिन दूसरा नहीं। उन्होंने अनुमान लगाया कि उनकी सूची का केवल पाँच परसेंट बच गया था। हम क्या कर सकते हैं? उसे आश्चर्य हुआ। यह एक ईश्वरीय कार्य है और ईश्वर की इच्छा हमेशा उपहार देती है।